I am sorry, I am extremely sorry, क्योंकि मैं कई दिनों से वीडियो अपलोड नहीं कर पाई आपके लिए और आप लोग वेट करते रहेंगे। I am sorry. आज का हमारा टॉपिक है Adverb. Adverb बहुत ही इजी है समझने में भी, यूज करने में भी, पहचानने में भी। पर बच्चों, इससे पहले मैंने जो अभी अभी आपको बोला उस पर ध्यान दीजिए। I am sorry, I am really very sorry, I am extremely sorry. क्या इन दोनों में कोई फर्क है? क्या इन दोनों में कोई फर्क है? Yes, I am very sorry, मैं बहुत बहुत शर्मिंदा हूँ या बहुत माफ़ी चाहती हूँ। I am sorry, मैं माफ़ी चाहती हूँ। जब हम किसी बात को इंसिस्ट कर रहे हैं ना, वर्ब जो है हमारी माफ़ी मांगना, उसको हम इंसिस्ट कर रहे हैं, उसको हम थोड़ा सा स्ट्रेस दे के बोल रहे हैं, थोड़ा एम्फोसाइज कर रहे हैं, तो जो वर्ड यूज कर रहे हैं उसके लिए वेरी सॉरी, एक्सट्रीमली, ये Adverb है। तो basically adverb part of speech का एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जिसके बिना भी सेंटेंस बनाया जा सकता है। जैसे मैंने कहा I am sorry, इसमें कहीं भी Adverb यूज नहीं हुई है और सेंटेंस कंप्लीट है। लेकिन अगर हम Adverb लगा देते हैं वेरी सॉरी, एक्सट्रीमली सॉरी, तो ये थोड़ा पावरफुल बन जाता है, थोड़ा सा आ, अच्छा लगता है, थोड़ा सा हमें लगता है कि सच में ये बात है, है ना। I am very sorry, मुझे सच में मैं मतलब अपने आप में सॉरी फील कर रही हूँ। तो देखिए इसकी डेफिनेशन देखते हैं, फिर एग्जाम्पल से हम समझते हैं। डेफिनेशन कहती है, an adverb is a word that modifies the meaning of a verb, an adjective और अनदर Adverb. ये कहता है कि जो Adverb होती है, इसको हिंदी में क्रिया विशेषण कहते हैं। यह एक शब्द होता है that modifies the meaning of, यह वर्ब के मीनिंग को मॉडिफाई करता है, यानी कि उसमें कुछ और ऐड करता है। एन एडजेक्टिव, एडजेक्टिव में कुछ और ऐड करता है, और अनदर Adverb या फिर किसी दूसरी Adverb में, क्रिया में, विशेषण में और किसी अन्य क्रिया विशेषण के अर्थ में कुछ और जोड़कर जो हमें बताता है, उस वर्ड को हम Adverb कहते हैं। जैसे अगर हम इसमें से क्विकली हटा दें तो she runs, वह दौड़ती है, बट she runs quickly, वह तेजी से दौड़ती है या वह तुरंत दौड़ी। तो ये मॉडिफाई करता है हमारी वर्ब को, जो क्या है, रन, ये हमारी वर्ब है, ठीक है। <clears throat> और वर्ब की वर्ब को मॉडिफाई करता है क्विकली की जल्दी दौड़ती है। ऐसे ही this is a very sweet apple, यह एक बहुत मीठा सेब है। अगर हम यहाँ पर इस वेरी को बिना लगाए ये वाक्य पढ़ें, this is a sweet apple, this is an sweet apple, तो ये होता है हमारा कि एक मीठा सेब है, लेकिन हम जब वेरी बोलते हैं, वेरी स्वीट यानी बहुत मीठा है, तो ऐसा लगता है जैसे सच में ही बहुत मीठा है, है ना। तो ये जो स्वीट है ना हमारा, ये क्या है, हमारा एडजेक्टिव है। एप्पल हमारी नाउन है, तो ये एक एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर रहा है यहाँ पर वेरी, तो ये हो गया हमारा एडवर्ब। ठीक है, <clears throat> ये हमारा एडवर्ब है। दूसरा है he reads English quite clearly, वह पढ़ता है इंग्लिश को क्वाइट बिल्कुल क्लियरली साफ। तो अब ये क्वाइट क्लियरली मतलब हमारी एक एडवर्ब है क्लियरली, एक तरह से वो साफ तरीके से इंग्लिश पढ़ता है। रीड हमारी वर्ब है, इसको तो नहीं मॉडिफाई कर रहा है यहाँ पर, क्वाइट क्लियरली को मॉडिफाई कर रहा है, वह बिल्कुल साफ तरीके से इंग्लिश पढ़ता है, तो पहले से ही एडवर्ब है। इसकी भी विशेषता बता दी, बिल्कुल साफ तरीके से यानी बिल्कुल क्लियरली पढ़ता है। तो ये जो है एक एडवर्ब को मॉडिफाई कर रहे हैं। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं कि जो वर्ड वर्ब को, एडजेक्टिव को, एडवर्ब को मॉडिफाई करता है वो हमारा एडवर्ब होता है। एक देखिए, जैसे I like ice cream, मुझे आइसक्रीम पसंद है। I really like ice cream, अगर आप किसी को ये कहेंगे I like ice cream, ठीक है, तो वो हो सकता है ना माने इस बात को, या कम आपको सोचे हाँ ये देख के कह रहे हैं ऐसे। बट जब आप कहेंगे I really like ice cream, तो हो सकता है वो आपको ऑफर कर दे कि चलिए आपको आइसक्रीम बहुत पसंद है तो आपको खिलाते हैं। <laughs> तो जब अगली बार आइसक्रीम खाने का मन हो तो यही बोलना, I really like ice cream. Okay, चलिए आगे देखते हैं। You are beautiful, आप बहुत सुंदर हैं या आप सुंदर हैं। You are very beautiful, आप बहुत सुंदर हैं। इसी तरह जब हम किसी और की तारीफ करते हैं, जैसे you dance very, you dance well, आप अच्छा डांस करते हैं। जब आप, लेकिन आप कहते हैं you dance crazily, you dance madly, you dance very beautifully, तो ये होता है कि हमें लगता है सच में वो हमारी तारीफ कर रहा है और उनको बहुत अच्छा लगा है ये, ठीक है। तो जो वेरी, क्लियरली, रियली ये जब लगाते हैं तो हमारे सेंटेंस का इफेक्ट बढ़ जाता है, इसीलिए एडवर्ब काम आती है। तो चलिए अब हम इसकी आगे देखते हैं इसका। Adverb is not so much important in sentence formation, but if it affects very much if you use it correctly and at the right time. जब हम सेंटेंस बनाते हैं तो इसका बहुत ज्यादा महत्व नहीं होता, पर अगर हम इसको सही जगह पे यूज करते हैं, सही समय पर यूज करते हैं, तो इसका इफेक्ट बढ़ जाता है, हमारा सेंटेंस अच्छा लगता है। टाइप ऑफ एडवर्ब बहुत ही ईजी है, जिस तरह से हमने एडजेक्टिव के नाउन और प्रोनाउन के टाइप पढ़े हैं, इसी तरह इसके भी हैं। पहला एडजेक्टिव, पहला एडवर्ब का टाइप है एडवर्ब ऑफ टाइम। देखिए एडवर्ब ऑफ टाइम टाइम के बारे में बताता है। Adverb of time shows the time of verb, adjective और अदर एक्शन। जो एडवर्ब ऑफ टाइम है ये हमें क्रिया के या विशेषण के वक्त का बताती है कि किस वक्त क्या काम हुआ था। It gives an answer of when, यह हमें कब का आंसर देती है, कब किसी चीज के बारे में हम जब पूछे ये कब हुआ, उसका आंसर देती है। तो एग्जाम्पल देखिए, he comes here daily, वह यहाँ रोज आता है। तो ये जो डेली है ये हमारा है Adverb और कम्स ये वर्ब है, तो ये कम्स को मॉडिफाई कर रहा है और इसका आंसर हमें मिलता है, हम वह कब आता है, वह डेली आता है। तो कब का आंसर मिल रहा है डेली से हमें, तो ये हमारी Adverb है। I hurt myself yesterday, मैंने खुद को कल चोट पहुंचा ली। तो कब पहुंचा ली, ये येस्टरडे क्या है हमारा, ये हमारी Adverb है। ठीक है, इसी तरह से आगे देखिए, before, now, lately, already, formerly, since, never, late, soon, ago, etcetera are adverbs of time. ये सभी जो है टाइम की Adverb है, Adverb ऑफ टाइम कहते हैं इनको, क्योंकि इन सभी से समय का पता चलता है, कब कब ये काम हुआ उसका पता चलता है। सेकंड है adverb of frequency. Adverb of frequency, frequency माने आवृत्ति, हिंदी में इसको कहते हैं आवृत्ति। आवृत्ति का मीन्स होता है कितनी बार लगभग, है ना, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, उसकी स्थिति क्या है, कितनी बार कब कब होता है ये काम, उसको कहते हैं adverb of frequency. It shows how often an action take place. ये दिखाता है कि कोई काम कितनी बार या कितनी बार प्राय होता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, I have learned it twice, मैं इसको दो बार याद कर चुका हूँ, ट्वाइस यानी ये दो बार, ये जो है हमारी Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी है। इससे हमें पता चल रहा है कि ये काम कितनी बार हुआ। He called me again, उसने मुझे दोबारा बुलाया, तो दोबारा बुलाया, तो ये हमारा क्या है, Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, ऐसे ही फ्रीक्वेंटली हो सकता है, वंस हो सकता है, सेल्डम, जैसे सेल्डम we go there, हम वहां कभी कभी जाते हैं। ठीक है, हार्डली I know him या हार्डली he go there, वह वहां कभी कभी जाता है। ठीक है, sometimes I like to eat burger, कभी कभी मुझे बर्गर खाना पसंद है। तो ये फ्रीक्वेंसी की Adverb है, ऑफन, ऑलवेज और Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी। नेक्स्ट है हमारा Adverb ऑफ प्लेस। अब इससे तो पता चल ही रहा है आपको, जिससे हमें स्थान का पता चले वो Adverb प्लेस के Adverb कहलाएंगे। ठीक है, it shows the location of verb. ये जो है it answers where, ये हमें कहाँ का पता बताती है, कहाँ, इसका अगर हम क्वेश्चन लगाएं कहाँ, तब हमें इसका आंसर मिलेगा कि वहां। तो Adverb ऑफ प्लेस जो है हमें क्रिया के स्थान का पता बताती है कि क्रिया कहाँ हुई है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, सिट here, यहाँ बैठो, तो यहाँ बैठो मतलब कहाँ, यहाँ। तो ये जो हेयर है ये हमारी क्या है, adverb of place. Go there, वहां जाओ, तो ये हमारी देयर जो है ये क्या है, adverb of place. Look up side, ऊपर देखो, तो हमें एक दिशा बताई जा रही है ऊपर देखने के लिए, तो ये क्या हमारी Adverb of place, come in, अंदर आ जाओ, तो ये इन जो है एडवर्ब ऑफ प्लेस है, यहाँ ये प्रीपोजिशन नहीं है। तो within, near, out, away, everywhere, nowhere, backward, forward are some adverb of places. तो अगला देखिए हमारा चौथा है एडवर्ब ऑफ मैनर्स। मैनर्स तो आप सभी को पता ही होगा। एडवर्ब ऑफ मैनर माने किस तरीके से कहा जाए किसी वाक्य को, किसी बात को, वो एडवर्ब ऑफ मैनर कहलाएंगे। It shows how और इन what manner, ये दिखाता है हमें कि किस तरीके से कोई कोई काम हुआ, किस तरीके से आ, किसी काम को किया गया। जैसे this song is well written, यह गीत अच्छी तरह से लिखा गया है। किस तरह से, है ना, what manner, किस तरह से, वेल, अच्छी तरह से। I slept soundly last night, मैं कल रात अच्छे से सोया, गहरी नींद सोया। तो किस तरह से सोया, साउंडली, अच्छे तरीके से सोया, ठीक है। तो ये जो टाइप है एडवर्ब ऑफ मैनर्स, ये इंक्लूड करता है, देखिए यहाँ पर, nearly all those adverbs which are derived from adjectives and ends in ly like। इनकी क्या विशेषता है कि ये जो है अपने अंदर सभी उन एडवर्ब्स को समाहित करती हैं जो कि एडजेक्टिव से बनी है। जैसे स्वीट, स्वीटली, है ना, क्लोज, क्लोजली, क्लियर, क्लियरली। ये एडजेक्टिव से बनने वाले जो वर्ड होते हैं जिनके बाद में हम एल वाई लगा देते हैं, वो लगभग एडवर्ब ऑफ मैनर्स ही होते हैं, ठीक है। जैसे sadly, bravely, sweetly, slowly, clearly etcetera are some adverb of manners. Next है भाई एडवर्ब ऑफ डिग्री और क्वांटिटी। किसी चीज की मात्रा का या किसी चीज के स्तर का पता लगाने के लिए, ऊंचा है या नीचा है, किसी चीज की डिग्री क्या है वो बताने के लिए जिस वर्ड का यूज होता है वो एडवर्ब ऑफ डिग्री कहलाता है। जैसे it shows how much और इन what degree, ये दिखाता है कि कितना और किस स्तर पर और टू what extent या फिर किस सीमा तक कोई काम हुआ है, उसका उसकी विशेषता बताने वाले शब्द को हम एडवर्ब ऑफ डिग्री कहते हैं। जैसे she was to careless, वह बहुत ही ज्यादा लापरवाह है। तो केयरलेस अगर कह दें, she was careless, वह बहुत लापरवाह थी। टू केयरलेस, बहुत ज्यादा लापरवाह थी, वही डिग्री है ये ये उसकी लिमिट बता रहा है कि थोड़ी केयरलेस नहीं, बहुत ज्यादा careless. I am so glad, मैं I am glad, मैं बहुत या मैं खुश हूँ। I am so glad, मैं बहुत खुश हूँ, है ना। मैं कहती हूँ कई बार किसी से मिलके, जैसे I am so glad to see you, मैं आपको देख के बहुत खुश हूँ। तो बहुत खुश हूँ ये डिग्री दिखाता है, यानी खुश, थोड़ी खुश नहीं हूँ, बहुत ज्यादा खुश हूँ, तो ये डिग्री को दिखाता है, इसलिए ये एडवर्ब ऑफ डिग्री है। He was fully prepared, वह पूरी तरह से तैयार था, fully prepared. He was prepared होता तो भी चल जाता कि वह तैयार था, बट फुल्ली प्रिपेयर्ड मीन्स बहुत अच्छे से तैयार था।
तो fully, almost, enough, partly, as, any, all together, ये जो सारी हैं ये Adverb ऑफ डिग्री या Adverb ऑफ क्वांटिटी होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारी Adverb ऑफ अफर्मेशन और निगेशन। ये तो वैसे ऑप्शनल है, ज्यादा इनको इस टाइप का मिलता नहीं है कोई ज्यादा। Adverb ऑफ अफर्मेशन और नेगेशन जिस तरह से अफर्मेटिव और नेगेटिव सेंटेंस थे उसी तरह से Adverb ऑफ अफर्मेशन और नेगेटिव नेगेशन है। जैसे जिसमें किसी चीज को अफर्म किया जाए करने के लिए तो वो अफर्मेटिव होगी Adverb, और किसी चीज को मना किया जाए तो वो नेगेटिव Adverb होगी। श्योरली he will come, वह जरूर आएगा। श्योरली मतलब पक्का आएगा, इस चीज को कंफर्म कर रही है ये बात, श्योरली वर्ड इस चीज को कंफर्म कर रहा है कि वो आएगा, तो ये Adverb ऑफ अफर्मेशन है। और ही सर्टेनली वेंट, वह पक्का गया होगा या वह चला गया है पक्का, ठीक है। इसी तरह ही डोंट, अगर डोंट में होगा ही don't certainly went तो वो नेगेटिव होता है, तो नेगेटिव Adverb कहलाएगी। नेक्स्ट और लास्ट है हमारी Adverb ऑफ रीजन। इसमें किसी चीज के लिए रीजन दिया जाता है उस वर्ड को देख के, जैसे hence he is unable to deposit the fees, इसलिए वह अपनी फीस जमा करने में अयोग्य है। हेंस, ये जो हेंस है ये हमारी Adverb ऑफ रीजन है। इसलिए, इसलिए मतलब आगे का पार्ट तो इसका दिखाया नहीं गया क्यों वो अयोग्य है, पर किसी लाइन का जैसे किसी स्टोरी के बाद में हम कहते हैं इसलिए ऐसा हुआ, इसलिए उसने ऐसा किया, ठीक है। तो ये जो हेंस है ये Adverb ऑफ रीजन है। इसी तरह therefore he left the house, इसलिए उसने घर छोड़ा, ठीक है। तो ये हमारी Adverb ऑफ रीजन है। I hope बच्चों ये बहुत ही इजी चैप्टर था आपके लिए और बहुत ही समझ समझने में आपको आसानी रही होगी। तो इसके साथ साथ मैंने आप लोगों के लिए एक एक्सरसाइज भी तैयार की है जो Adverb जिसमें से आपको फाइंड आउट करने हैं। तो इस एक्सरसाइज में हम देखेंगे कौन कौन से टाइप के एडवर्ब्स हैं, इनको पहचानेंगे हम, ठीक है। देखिए ट्राई अगेन, दोबारा कोशिश करो, दोबारा करो, है ना। ट्राई अगेन, ये अगेन जो है ये किसकी है, क्या बता रहा है हमें, Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी। ये फ्रीक्वेंसी है कि कितनी बार करें, ठीक है। ये हो गई adverb of frequency. He wake up very early, वह बहुत सुबह जागा, बहुत जल्दी जागा, ठीक है। He is very early, ये अर्ली का मतलब वेरी लगा रहे हैं हम, बहुत जल्दी जागा, तो ये हो गई हमारी टाइम की free adverb, adverb of time, ठीक है। उसके बाद है his son was out in Mumbai, उसका जो बेटा है वो मुंबई में बाहर है। बाहर कहाँ है मतलब प्लेस है ये, ठीक है। तो कहाँ है adverb of place. I surely meet him tomorrow, मैं उससे जरूर मिलूंगा कल। तो ये श्योरली जो है ये क्या है हमारा, हाँ बोलिए बोलिए, ये है हमारी Adverb ऑफ अफर्मेशन, ठीक है, पक्का मिलूंगा मैं उससे।
नेक्स्ट है हमारा She saw him only once, उसने केवल उसे एक बार देखा, वंस एक बार देखा। ये भी क्या बता रहा है हमको, फ्रीक्वेंसी बता रहा है। God is everywhere, everywhere माने हर जगह है, कहाँ है, हर जगह है, तो ये एडवर्ब ऑफ प्लेस है, ठीक है। He plays ludo cleverly, cleverly L Y भी लग रहा है, एडजेक्टिव से बना है, तो ये हमारी है एडवर्ब ऑफ मैनर, ठीक है। Do not go far, दूर मत जाना, ये दूर क्या है, जगह है, तो adverb of place. He is far better now, वह अब काफी ठीक है, काफी ठीक है, ठीक है, is far better now, तो अब काफी ठीक है, ये हमारी क्या है, एडवर्ब ऑफ डिग्री है, मतलब किस हद तक ठीक है, far better now. He often make mistake, वह प्राय गलतियां करता है, ऑफन, तो ये क्या है, हमारी फ्रीक्वेंसी है भाई, काफी बार गलतियां करता है। तो ये हो गई हमारी एक्सरसाइज। इसी तरह से आप अपनी बुक्स में, जो ग्रामर की बुक्स होती है उनमें बहुत ज्यादा होंगी इस तरह की एक्सरसाइजेस, आप उनमें प्रैक्टिस करेंगे और जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही ज्यादा आपको ये क्लियर होता जाएगा, पहचान होती जाएगी कि ये कौन से टाइप की एडवर्ब है। तो I hope आप लोगों को पसंद आया होगा ये टॉपिक और ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपको लगता है कि आपके दोस्तों के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज शेयर कीजिएगा, लाइक और कमेंट तो जरूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे आपके कमेंट से पता चलता है कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। तो अगले वीडियो तक के लिए बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए और हाँ, सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। Okay, thank you.